Friends, after effective stress now will see the fresh topic consolidation, है ना। Consolidation बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत अच्छे से समझने वाला टॉपिक है। अच्छे से एक बार इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए तो बहुत आसानी से ये हमसे हो जाता है, है ना। तो बात करते हैं Consolidation के बारे में। Consolidation एक्चुअल में क्या होता है? The gradual reduction in the volume of soil, ठीक है, due to the removal of water, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे हमारे पास सॉइल होती है ना, सॉइल में क्या होता है, सॉलिड होते हैं, ठीक है, कुछ पार्ट ऑफ वाटर होता है इसमें, ठीक है, और एयर होती है, ठीक। तो जब इस सॉइल के ऊपर, सॉइल के ऊपर जब लोड लगता है, है ना, तो इनिशियली तो क्या होती है, एयर रिमूव होती है, ठीक है। तो रिमूवल ऑफ एयर को हम लोग कॉम्पैक्शन बोलते हैं, वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है। तो इनिशियली सारी एयर रिमूव होती है, ठीक है। अभी एयर पूरी की पूरी रिमूव हो गई, ठीक है, एयर सारी की सारी निकल गई। अब सॉइल में क्या बचा, सॉलिड बचा और वाटर बचा, ठीक है। तो रिमूवल ऑफ वाटर, ठीक है, फ्रॉम वॉइड्स, ठीक है, after the application of load, है ना, इज कॉल्ड Consolidation. मतलब कि Consolidation तभी होगा जब कॉम्पैक्शन ऑलरेडी हो चुका होगा, ठीक है। तो कॉम्पैक्शन हम आगे डील करेंगे, ठीक है ना। तो आप लोगों को समझ में आया कि भाई पहले तो सारी की सारी एयर निकली, उसके बाद वाटर निकलेगा, है ना, उसके बाद में वाटर निकलेगा। तो इसका मतलब पहले कॉम्पैक्शन होना ज़रूरी है सॉइल का, ठीक है। तो ये सॉलिड बचा और ये वाटर बचा। तो इसका मतलब अब देखो जितने भी वॉइड्स हैं वो किससे फिल्ड हैं, वाटर से फिल्ड हैं। सारे वॉइड्स किससे फिल्ड हैं अब, वाटर से फिल्ड है। वाटर से फिल्ड यानी सॉइल कैसी है, सैचुरेटेड सॉइल है। कैसी सैचुरेटेड, फुल्ली सैचुरेटेड, है ना, क्योंकि पार्शियली सैचुरेटेड का मतलब होता है कि वॉइड्स में एयर भी है और वाटर भी है। एयर भी है और वाटर भी है, यानी पहले एयर रिमूव होगी लोड के लगने के बाद में, है ना। जब पूरी एयर रिमूव हो जाएगी तो सॉइल हमारी कैसी हो जाएगी, फुल्ली सैचुरेटेड हो जाएगी। और फुल्ली सैचुरेटेड सॉइल में ही Consolidation होता है दोस्तों, ठीक है। सो Consolidation का जो फेनोमेना है ये सिर्फ फुल्ली सैचुरेटेड सॉइल में होगा, है ना। तो इस तरीके से हमने थोड़ा ऊपर ऊपर ये समझा कि Consolidation के बारे में कुछ जाना, ठीक है। तो Consolidation की डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है। क्या होता है, the reduction in the volume of soil, ठीक है, due to the removal of water, ठीक है, फ्रॉम दी वॉइड्स। इसका मतलब है कि जब वॉइड्स से, है ना, सॉइल है, सॉइल कि ये सॉइल के पार्टिकल हैं और यहाँ पे बीच बीच में वाटर भरा हुआ है, जब इसके ऊपर लोड लगेगा, है ना, लोड लगेगा तो इस लोड के कारण क्या होगा, ये वाटर स्क्वीज आउट होके बाहर निकलेगा, है ना, ये बाहर निकलेगा और ये वाटर बाहर निकलेगा तो सॉइल क्या हो जाएगी, सॉइल थोड़ी सी कॉम्पैक्ट हो जाएगी, ठीक है। सॉइल कैसी हो जाएगी, कॉम्पैक्ट हो जाएगी।
कॉम्पैक्ट हो जाएगी। और इसी कॉम्पैक्शन, कॉम्पैक्ट होने की प्रोसेस को, है ना, due to the removal of water, because of the removal of water, है ना, is called consolidation. ठीक है, तो consolidation में बेसिकली तीन फेज होते हैं हमारे, इमीडिएट सेटलमेंट, है ना, प्राइमरी consolidation और सेकेंडरी consolidation. तो इमीडिएट सेटलमेंट और प्राइमरी consolidation और सेकेंडरी consolidation क्या होता है, ये एक एक करके हम समझते हैं। मतलब अगर सॉइल में सेटलमेंट होगा consolidation के कारण, तो टोटल सेटलमेंट हम कैसे निकालेंगे, इन तीनों को हम ऐड करेंगे और इस तरीके से हम लोग टोटल सेटलमेंट निकाल पाएँगे। ठीक है, है ना। तो इनिशियल सेटलमेंट किस वजह से होता है और प्राइमरी और सेकेंडरी consolidation किस वजह से होता है, समझते हैं दोस्तों। ठीक है, देखो जैसे ही सॉइल में आपका लोड लगा, जैसे ही, है ना, जैसे ही सॉइल में लोड लगा तो सॉइल के पार्टिकल्स क्या होते हैं, थोड़ा सा इलास्टिक बिहेवियर शो करते हैं। ठीक है, सॉइल का पार्टिकल है, ठीक है, तो वो इलास्टिक बिहेवियर शो करते हैं, क्योंकि वाटर तो क्या है, वाटर क्या है, इनकम्प्रेसिबल होता है, वाटर इनकम्प्रेसिबल होता है। तो सपोज ये हमारा कोई सॉइल का पार्टिकल है, ठीक है, इसके ऊपर कोई लोड लगा, है ना, इसके ऊपर ये पार्टिकल के ऊपर लोड लगा, तो ये पार्टिकल कैसा हो जाएगा, मान लो ये पार्टिकल क्या हो गया, थोड़ा सा पिचक गया और ऐसे फैल गया। ठीक, तो वॉल्यूम तो पार्टिकल का चेंज नहीं हुआ, पार्टिकल का वॉल्यूम क्या हुआ, चेंज नहीं हुआ, है ना, पर वो डिस्टॉर्ट हो गया थोड़ा सा। ये पार्टिकल था और ये पार्टिकल डिस्टॉर्ट होके ऐसे फैल गया, यानी यहाँ से फैल गया और यहाँ से थोड़ा सा पिचक गया। तो इस वजह से क्या होगा, इस वजह से क्या होगा, सॉइल के डेप्थ में कुछ रिडक्शन आएगा नहीं आएगा, आएगा। तो ये देखो, ये सारे सॉइल के पार्टिकल थे, लोड लगने के कारण ये थोड़े थोड़े पिचक गए, है ना, फैल गए। तो वॉल्यूम तो चेंज नहीं हुआ पर पार्टिकल में डिफॉर्मेशन आ गया। तो इस वजह से जो सेटलमेंट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इमीडिएट सेटलमेंट, और इनिशियल सेटलमेंट भी बोल सकते हैं, बट इमीडिएट सेटलमेंट बेसिकली इसे बोलते हैं। और ये क्या होता है, इलास्टिक डिफॉर्मेशन के कारण। ठीक है भाई, तो इमीडिएट सेटलमेंट जो होता है वो होता है हमारा इलास्टिक डिफॉर्मेशन के कारण। ठीक, इसके बाद बात करते हैं प्राइमरी consolidation की। प्राइमरी consolidation क्यों होता है, तो देखो इमीडिएट सेटलमेंट हो गया, उसके बाद सॉइल के पार्टिकल्स हैं, ठीक है। Consolidation हम सिर्फ फुल्ली सैचुरेटेड सॉइल में समझते हैं भाई, है ना, फुल्ली सैचुरेटेड सॉइल में। तो ये पार्टिकल्स हैं सॉइल के और इनके बीच में क्या ये पानी है, बीच बीच में जितने भी वॉइड्स हैं इनमें सिर्फ और सिर्फ पानी है, एयर नहीं है। ठीक है, क्योंकि सॉइल कैसी है, फुल्ली सैचुरेटेड है। तो अब क्या होगा, जैसे ही आप कोई लोड लगाओगे तो जैसे ही आप इस पर लोड लगाओगे, लोड लगाना मतलब कोई स्ट्रक्चर बनाना या स्ट्रक्चर खड़ा करना, ठीक है। तो जैसे ही आपने इसके ऊपर कोई स्ट्रक्चर खड़ा किया भाई, तो स्ट्रक्चर खड़ा किया यानी आपने इसके ऊपर स्ट्रेस डाल दिया। क्या डाल दिया? स्ट्रेस डाल दिया। तो यहाँ पे स्ट्रेस बढ़ जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, ये नीचे क्या, ये स्ट्रेस नीचे ट्रांसफ़र होगा, है ना। और इस वजह से क्या होगा, इस वजह से ये होगा कि भाई ये जो यहाँ पे वाटर प्रेजेंट है, वाटर प्रेजेंट है, ये भागने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ये बोलेगा भाई कि यहाँ से चलो भागो, यहाँ बहुत स्ट्रेस है, क्योंकि वाटर जो है समझदार है, वो ज़्यादा स्ट्रेस लेने की इच्छुक नहीं है, वो भागेगा वहाँ से। तो ये वाटर क्या हो रहा है, यहाँ से भाग रहा है, इधर कहीं ऊपर, इधर कहीं नीचे, इधर कहीं साइड में, ठीक है, जहाँ पे स्ट्रेस कम है वहाँ पे जा रहा है, ठीक है। तो squeezing of water takes place, है ना। और स्क्वीजिंग ऑफ वाटर की वजह से ही हमारा क्या होता है, प्राइमरी consolidation होता है। ये ऊपर ऊपर हमने इसको समझा, ठीक है। और पूरे के पूरे चैप्टर में हमें बस ये प्राइमरी consolidation ही समझना है। इसे एस सी से डिनोट करते हैं, प्राइमरी consolidation ही समझना है। इनिशियल सेटलमेंट तो क्या, पार्टिकल पिचक गया, हो गया, ठीक है, है ना। अब उसके बाद सेकेंडरी consolidation क्या होता है, सेकेंडरी consolidation में क्या होता है, पार्टिकल रीओरिएंटेशन हो जाता है। पार्टिकल का क्या हो जाता है, रीओरिएंटेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये अभी भी रिसर्च का टॉपिक है, अभी भी इस पे चल रही है, बहुत सारे लोग बहुत सारी थ्योरीज दे रहे हैं, तो इसे भी ज़्यादा डिस्कस नहीं करना। हमारे सिलेबस का मेन टॉपिक क्या है हमारा, प्राइमरी consolidation, ठीक है। तो प्राइमरी consolidation क्यों होता है हमने ये समझ लिया, ठीक है, ठीक। तो बात करते हैं सेकेंडरी consolidation की। देखो पार्टिकल्स क्या थे, ऐसे ऐसे अरेंज थे, ठीक है, ऐसे ऐसे जैसे भी अरेंज थे, कुछ इस तरीके से पार्टिकल्स हमारे अरेंज थे। लोड कंटिन्यू लगता गया, प्राइमरी consolidation हो गया वाटर के रिमूवल के कारण। अब अभी भी क्या, अभी भी हमें कुछ और कंटिन्यूसली लोड है ही वहाँ पे, और पार्टिकल फिर भी सोच रहे हैं कि यार थोड़ा सा और पिचक जाते हैं, ठीक है। तो अब वो क्या करेंगे, अब वो एक दूसरे को रीओरिएंट करना शुरू कर देंगे। रीओरिएंट कैसे कर देंगे, कुछ इस तरीके से कर देंगे, जहाँ खाली जगह है वहाँ पे थोड़ा सा ऐसे खसक जाएँगे। और क्या होगा यहाँ पे, क्या होगा, पार्टिकल में फिर डेप्थ जो है थोड़ी सी डेप्थ का रिडक्शन हो जाएगा दोस्तों। सो इस तरीके से हमारा सेकेंडरी consolidation होता है। पार्टिकल जो एक के ऊपर एक के ऊपर एक ऐसे ऐसे रहते हैं, वो क्या होते हैं, वो रीएडजस्ट हो जाते हैं इस यहाँ पोजीशन में, ठीक है। तो इस वजह से भी कुछ रिडक्शन हो जाता है डेप्थ का। ये देखो, ये, ये जो है ना, ये जो डेल्टा एच है, यहाँ पे जो डिफरेंस आया है ना, ऐसे ही यहाँ पे भी फर्स्ट में भी देखा हमने, तो यहाँ से यहाँ में क्या हुआ, कुछ डेप्थ में रिडक्शन आ गया। सेकेंडरी consolidation में देखा तो पार्टिकल क्या हुए, रीओरिएंटेशन हो गया पार्टिकल का। तो कुछ जगह यहाँ पे ये देखो, इतनी जगह यहाँ पे डेप्थ नीचे खसक गई है ना, सॉइल नीचे दब गई, मतलब हाइट में रिडक्शन आ रहा है, ठीक है। हाइट में क्या हो रहा है, रिडक्शन आ रहा है, है ना।
तो यही हमारा consolidation है, ठीक है। यही हमें कैलकुलेट करना होता है कि भाई ये कितना रिडक्शन हो रहा है, यहाँ पे ये कितना रिडक्शन हो रहा है, है ना। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एस आई इमीडिएट सेटलमेंट। यहाँ पे ये कितना रिडक्शन हुआ, ये क्या हो जाएगा एस सी। यहाँ पे ये देखो ये, ये, ये कुछ, कुछ रिडक्शन हुआ यहाँ से यहाँ, ये क्या हो जाएगा एस एस। तो S I plus S C plus S S, ये तीनों क्या हो जाते हैं टोटल सेटलमेंट एस टी, तीनों को ऐड कर दो तो ये हो जाता है टोटल सेटलमेंट। तो I hope आप लोगों के समझ में आया होगा कि क्या होता है consolidation, और consolidation में हमारा बेसिक पर्पस क्या है कि डेप्थ में कितना रिडक्शन आ रहा है, कितनी सॉइल नीचे खसक रही है, वो हमें कैलकुलेट करना होता है, ठीक है। So this is all about the introduction of the consolidation, ठीक है। अगर आपके समझ में आया होगा दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, है ना।